भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। वैसे तो हमेशा हमारा मुद्दा देश से जुड़ा हुआ होता है और कई बार हम मुद्दे सामाजिक उठाते हैं, कई बार मुद्दे जनता के उठाते हैं, कई बार मुद्दे राजनीति के होते हैं, तो कई बार मुद्दे विवादों के होते हैं। और जो इस समय विवाद के जो मामले हैं वो चल रहे हैं हमारे देश की पुरानी इमारतों को लेकर। वो इमारतें जो प्रेम का प्रतीक भी हैं, वो इमारतें जिनको लोग लगातार देखने जाते हैं, वो इमारतें जो दुनिया के अजूबों में शामिल भी हैं। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं आज उस इमारत की जिसको प्रेम का प्रतीक भी कहा जाता है इतिहासकारों के मुताबिक। क्योंकि हम आज जो भी देख रहे हैं, जो भी पढ़ रहे हैं या जिस भी विषय वस्तु को मानते हैं, उसमें कहा जाता है कि इतिहासकार जो लिख गए हैं हम उसी को मानते हैं, उसी को पढ़ते आ रहे हैं। सच्चाई क्या है, असलियत क्या है, वास्तु स्थिति क्या है, ये तो आने वाले भविष्य में पता चलेगा जब जांच होगी, तमाम वादे होंगे, उसके बाद ही कुछ स्पष्ट हो पाएगा। पर जो आज हमारा मुद्दा है वो अहम इसलिए है क्योंकि इस समय जो चर्चा का विषय है वो विषय है ताजमहल या तेजो महालय या शिव मंदिर या प्रेम का प्रतीक या दुनिया का सातवां अजूबा। अब है क्या ये अजूबा है या तेजो महालय है या शिव मंदिर है या ये मुमताज महल यानी मुगल साम्राज्य के पांचवें सम्राट प्रशासक शाहजहां यानी जो कि अकबर के पुत्र थे, उनकी अपने बेगम यानी मुमताज बेगम की याद में बनाया गया मकबरा। और इस समय ये चर्चा का विषय बन चुका है क्योंकि इस पर लगातार राजनीति भी जारी है और साथ ही साथ याचिकाओं का दौर भी जारी है। क्योंकि हम लगातार देखते चले आ रहे हैं कि हम जो पुरानी इमारतें हैं उन पर लगातार विवाद की स्थिति बनी आ रही है। विवाद की स्थिति देखें तो अयोध्या में बाबरी विध्वंस हुआ, उसके बाद लगातार राम मंदिर पर काफ़ी विवाद रहा, उसके बाद सर्वोत्तम उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, उसके बाद राम मंदिर निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई। उसके बाद जो दूसरा मामला था वो काशी में चल रहा था। काशी में तमाम ज्ञानवापी मस्जिद का अभी भी उसका विवाद चल रहा है। उसमें जो सर्वे हो रहा है, वीडियोग्राफी होना है, उसको लेकर भी लगातार अलग अलग पक्ष हैं जो अपनी अपनी दलीलें दे रहे हैं और कार्रवाई होती है, फिर रोक दी जाती है, फिर मामला प्रशासन में चला जाता है, कोर्ट में चला जाता है और फिर कोर्ट के माध्यम से सुनवाई होती है। उसके अलावा एक मामला फिर अभी भी जारी है, वो है आपका मथुरा का, जहाँ पर कहा जा रहा है जो ईदगाह है वो भी कृष्ण जन्मभूमि का स्थान है और एक नीति के तहत उस पर कब्जा जमाया गया, उसको बाद में ईदगाह बनाया गया। इसके बाद जो चौथा मामला है वो तेजो महालय का, यानी ताजमहल का, जिसको एक प्रसिद्ध इतिहासकार रहे हैं जिन्होंने 1960 और 70 के दशक में ताजमहल द ट्रू स्टोरी नाम से एक पुस्तक लिखी थी और पुस्तक के माध्यम से उन्होंने कहा था कि ताजमहल वो ताजमहल है ही नहीं, वो तो तेजो महालय है, यानी वो शिव मंदिर है और वहाँ पर जो बने हुए अभिलेख हैं, इसके अलावा गुंबद के ऊपर जो त्रिशूल का आकार है, ओम का आकार है और तमाम चीज़ें वहाँ पर बनी हुई हैं, वो स्पष्ट दिखाता है कि ये जो गुंबद है ये मकबरा नहीं है, ये शिव मंदिर है। ये उन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा है और बताया अभी कि इस तरह से लोग बोलते हैं, पर हम मेरे मुताबिक ऐसा है और वो शिव मंदिर है, तेजो महालय। उसके बाद लगातार इस पर विवाद की स्थिति बनी रही और 2015 में भी आगरा के सिविल कोर्ट में तेजो महालय यानी ताजमहल को तेजो महालय घोषित करने की मांग की गई। उसके बाद फिर राजनीति गरमाई और 2017 में भाजपा नेता, भाजपा के फायर ब्रांड नेता कहेंगे विनय कटियार, उन्होंने योगी आदित्यनाथ सरकार से कहा कि इस तेजो महालय को यानी ताजमहल को तेजो महालय घोषित किया जाए। उसके बाद अभी हाल में ही 27 अप्रैल 2022 को जो अयोध्या के छावनी पीठ है वहाँ के पदाधिकारी हैं परमहंस दास, वो वहाँ पर गए थे ताजमहल के दर्शन को और ताजमहल पहुँचे हैं, ताजमहल को देखने के लिए गए और उनको रोक दिया गया। उनका कहना था कि चूंकि वो भगवा चोले में है इसलिए उनको रोका जा रहा है, पर एएसआई के मुताबिक जो पुरातन सर्वेक्षण वहाँ पर जो अधिकारी है उनका कहना था क्योंकि ताजमहल के अंदर कोई हथियार या कोई भी लोहे की वस्तु या कोई ऐसी चीज़ लेके हम नहीं जा सकते हैं, क्योंकि वो ब्रह्मदंड लिए होते जो कि लोहे का बना होता है, उसको ले जाने के कारण हमने उनको मना किया था। इसके अलावा उनको मनाए पर और कोई रोक नहीं थी। अब उनका कहना था कि हम ताजमहल में जाएंगे, वहाँ देखेंगे भी और बताएंगे कि वहाँ पर क्या है। और इस समय जो मामला चल रहा है वो मामला जो अभी हाल में दो दिन पहले एक याचिका दाखिल हुई है, राजनीति सिंह द्वारा दाखिल की गई, उसमें कहा गया है कि ताजमहल के अंदर जो 22 कमरे बने हैं उनके दरवाजे खोले जाएं और उनको दरवाजे खोल के बताया जाए उन दरवाजों के अंदर पीछे क्या है, उन कमरों में क्या है। और इसको लेकर याचिका दाखिल की गई है और अब ये मुद्दा राजनीति का मुद्दा बन चुका है। रजनी सिंह के वकील का कहना है कि हमने याचिका दाखिल की है और याचिका के ऊपर लगातार पक्ष और विपक्ष का दौर जारी हो गया है।
लोग कह रहे हैं कि ये गलत है। उनका कहना यह है कि चूंकि अगर वहां पर कुछ नहीं निकलता है तो कोई बात नहीं है, पर हमारा मानना यह है, हमारा दृष्टिकोण यह है, पुराने इतिहासकारों के मुताबिक वहां पर जो 22 कमरे बंद हैं, उन बंद कमरों के पीछे क्या है वो तो मालूम ही करना चाहिए। रहस्य जो ताजमहल के उन 22 कमरों का है उसका तो निदान होना बहुत आवश्यक है, उसके ऊपर उसका जो पर्दाफाश होना बहुत आवश्यक है। उन्होंने कहा है कि याचिका में कि एएसआई यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, उसको इजाजत दी जाए कि वहां पर जाएं और 22 कमरों के दरवाजे खोलकर वहां का निरीक्षण करें कि 22 कमरों के पीछे आखिर है क्या। अगर हम ताजमहल की बात करते हैं तो ताजमहल के बारे में मैंने आपको बताया कि सन 1632, इतिहासकारों के मुताबिक सन 1632 में इसकी शुरुआत हुई और 1632 से 1648 तक ये बनाया गया और बाद में बाड़े का निर्माण, उद्यान और तमाम चीज़ों का बनाते हुए सोलह सौ तिरपन यानी लगभग लगभग 20 साल बाद ताजमहल का निर्माण पूरा हुआ, जिसको लोग आज तेजो महालय कह रहे हैं, जो पुराने इतिहासकार कह रहे हैं। और साथ ही साथ कई ऐसी याचिकाएं दाखिल की गई जिसके बताया गया है कि ये ताजमहल नहीं, तेजो महालय है, यानी शिव मंदिर है। उसके बाद जब लगातार इसका निर्माण हुआ, निर्माण के बाद लंबे समय का निर्माण होने के बाद इसके ऊपर किताब भी लिखी गई। मैंने आपको बताया उन्नीस सौ साठ उन्नीस सौ सत्तर में जो प्रसिद्ध इतिहासकार थे पुरुषोत्तम नागेश ओक, उन्होंने अपनी किताब में खुलासा किया कि ये ताजमहल नहीं, ये तेजो महालय है, यानी ये शिव मंदिर है। और ताज और महल दोनों संस्कृत शब्द हैं और केवल यहाँ पर एक अधिकार जताते हुए शाहजहां ने मुमताज बेगम की कब्र बनाकर इसको मकबरा घोषित किया। उन्होंने कहा कि अपनी किताब में कि मुमताज जो बेगम है उनकी मृत्यु बुरहानपुर में हुई थी। बुरहानपुर से लगभग लगभग 600 किलोमीटर दूर आगरा में लाकर यमुना के दक्षिण तट पर ताजमहल को बनाया गया, उनका कहना है। जबकि जो अन्य इतिहासकार हैं उनका कहना है कि इसका निर्माण शाहजहां ने कराया अपनी मुमताज बेगम की याद में। और वहीं इतिहासकार नागेश पुरुषोत्तम नागेश ओक का कहना है कि यहाँ पर मुमताज बेगम की मृत्यु नहीं हुई थी, उनकी मृत्यु बुरहानपुर में हुई थी, वहां से यहाँ पर लाए गए। उसके पहले ही शाहजहां ने यहाँ पर अधिकार किया हुआ था और बाद में इस ताजमहल जो कि तेजो महालय था उस पर कब्जा किया हुआ था, उसमें उसके मुमताज बेगम की कब्र को बनाया गया और एक मकबरा के रूप में इसको प्रदर्शित किया गया। और पुरुषोत्तम नागेश ओक के अनुसार इसका निर्माण सन बारह सौ में हो चुका था और शाहजहां ने तेजो महालय पर कब्जा कर उसको ताजमहल घोषित किया और जिसको लेकर लगातार वाद विवाद का दौर भी जारी रहा, क्योंकि जिस तरह से बयानबाजी शुरू हुई, जिस तरह से राजनीति शुरू हुई, कि कहा गया बयालीस एकड़ में बना ये जो ताजमहल है, इसको तेजो महल हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसके जो अभिलेख हैं, इसका जो बनावट है, इसमें जो चिन्ह है, इसके गुंबद के ऊपर जो त्रिशूल बना हुआ है, शंख बना हुआ है, वो हिंदू धर्म के हिसाब से बना हुआ है। इसलिए अगर हम इसको मानेंगे तो ये माना जाएगा कि ये ताजमहल नहीं तेजो महालय है। खैर, प्रेम का प्रतीक कहा जाता है और प्रेम के प्रतीक कहने के साथ साथ दुनिया का सातवां अजूबा भी है और लोग बड़ी संख्या में ताजमहल को देखने जाते हैं। भाई, ताजमहल अपने आप में बहुत बड़ी इमारत है, बहुत बड़ी एक ऐसा पूर्वकाल है, एक ऐसा इतिहास है जिसको हर इंसान देखना चाहता है। कहा जाता है कि ताजमहल प्रेम का प्रतीक है और प्रेम के प्रतीक कहा जाता है कि शाहजहां ने अपनी तीसरी बीवी, उनकी दो शादियां पहले भी हुई थी, और तीसरी बीवी मुमताज़ बेगम की याद में ये ताजमहल बनाया था। और चूंकि उनका नाम मुमताज़ था तो मुम हटा के ताज को और महल इस इस तरह उन्होंने मिलाकर इसको ताजमहल का नाम दिया था। विवाद का प्रश्न जब पुरुषोत्तम नागेश ओक की किताब हुई, उसके बाद विवाद उपजा। उसके बाद उस किताब को पढ़ते हुए, उस किताब का संज्ञान लेते हुए राजनीति भी हुई। भरतरा से से विधायक, भाजपा विधायक संगीत सोम ने भी बयान दिया। उन्होंने कहा कि ताजमहल नहीं, ये तेजो महालय है, इसको तेजो महालय घोषित किया जाए, इसको शिव मंदिर घोषित किया जाए और पूजा करने की अनुमति दी जाए। इसके अलावा 2017 में मैंने आपको बताया कि विनय कटियार, जो कि भाजपा के फायरब्रांड नेता हैं, उन्होंने भी कहा कि योगी सरकार से कि इस ताजमहल को तेजो महालय घोषित किया जाए। उसके बाद लगातार इस मुद्दे पर राजनीति होती चली आ रही है और राजनीति 27 अप्रैल 2022 को जब अयोध्या के तपस्वी छावनी के अधिकारी पदाधिकारी महंत परमधन दास परमहंस दास वहां गए थे तो ब्रह्मदंड के साथ वहां प्रवेश कर रहे थे, जिसको रोक दिया गया। फिर उसके बाद काफी वहां पर बातें हुई, चर्चा हुई, विवाद हुआ और उन्होंने कहा कि हम यहीं बैठे रहेंगे और उन्होंने हड़ताल पर बैठ गए। उन्होंने कहा कि हमको जानबूझकर ताजमहल के अंदर नहीं जाने दिया गया, जबकि एएसआई के अधिकारियों का कहना था चूंकि ताजमहल के अंदर कोई भी लोहे की वस्तु या कोई भी सामान लेके जाने की अनुमति नहीं है, इसी अनुमति के तहत, इसी गाइडलाइंस के तहत महंत परमहंस दास को रोका गया। और उसके बाद 8 मई को यह मामला फिर गर्मा गया और अब ये मामला चर्चा में है। चर्चा में इसलिए है क्योंकि अब इस मामले पर लगातार राजनीति जारी हो गई है।
रंजीत सिंह वकील हैं, उन्होंने एक याचिका दाखिल की और उन्होंने कहा कि जो ताजमहल और तेजो महल है उस बात से अलग हटते हुए उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ताजमहल के बंद 22 कमरों का निरीक्षण किया जाए और एएसआई को अधिकार दिया जाए कि वो जाकर अंदर जाएं और 22 कमरों को खोलें और 22 कमरों खोलकर उसका निरीक्षण करें और बताएं कि 22 कमरों के अंदर क्या है। खैर, अगर हम विवादों की बात करें तो लगातार इस चीज़ पे विवाद होता चला आ रहा है। हम काशी की बात करें तो ज्ञानवापी मस्जिद की सर्वे का और वीडियोग्राफी का विवाद चल रहा है। मथुरा की बात करें वहाँ भी बात चल रहा है। अब विवाद ताजमहल पर आया है और सुनने में आया है कि अब कुतुब मीनार पर भी विवाद शुरू हो गया है। भारत की राजधानी दिल्ली, भारत की राजधानी दिल्ली में बात कही गई है कि जो कुतुब मीनार है उसको विष्णु स्तंभ में घोषित किया जाए और विष्णु स्तंभ में घोषित करने के साथ साथ वहां पर भी निरीक्षण किया जाए कि वहां पर जो अभिलेख बने हैं, जो मूर्तियां बनी हैं, जो शिलालेख हैं, वो भी ये दर्शाते हैं कि ये भी कोई हिंदू धर्म की ही कलाकृति है। ये कुतुब मीनार, जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबक के नाम से इसको कहा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको कुतुब मीनार का नाम दिया था, ये कुतुबुद्दीन ऐबक की मीनार नहीं है, ये हिंदू धर्म की कोई कलाकृति है, उसकी कोई इमारत है, क्योंकि इस पर जो शिलालेख हैं, जो अभिलेख है, जो मूर्तियां बनी हैं, वो स्पष्ट दिखाती हैं कि इसमें भी कोई राज है। और अब उस पर भी विवाद शुरू हो गया है। खैर, विवाद तो इमारतों में पुराना चला आ रहा है, पर जिस तरह से अब पुरानी इमारतों के निरीक्षण का विवाद हो रहा है, ये अपने आप में एक सकारात्मक पहलू मानी जा सकती है और नकारात्मक पहलू मानी जा सकती है। अगर हम देश के दूसरे तबके यानी विशेष समुदाय के लोगों की बात करें तो उनके मुताबिक ये बात रणनीति की तरफ हो रही है, ये राजनीति के तहत हो रहा है। एक राजनीति के तहत सारी इमारतों को विवाद का स्थल बनाया जा रहा है, विवाद किया जा रहा है। पर यहाँ पर जिस तरह से हम देख रहे हैं कि अगर कोई कमरे बंद हैं तो निश्चित रूप से उनका रहस्य खुलना भी जरूरी है, पर्दाफाश होना भी जरूरी है। जब तक उन रहस्यों का पर्दाफाश नहीं होगा तो जाने भारतीय संस्कृति का, भारतीय व्यवस्था का, भारतीय इतिहास का ऐसा कौन सा पन्ना अब तक लोगों के बीच नहीं आ पाया है, वो आ सकेगा। और निरीक्षण, वीडियोग्राफी और सर्वे के माध्यम से तमाम हम उन चीज़ों का रहस्य उठा सकेंगे जिससे आज भी हमारे इतिहासकार या हमारी जनता अब तक वंचित है। तो एक नकारात्मक पक्ष भी है कि विशेष समुदाय के लोग बोल रहे हैं कि जानबूझ के किया जा रहा है, तो एक सकारात्मक पहल भी मानी जा सकती है कि भाई अगर बाईस कमरों के अंदर कुछ ऐसा पाया जाता है जिससे कुछ स्पष्टीकरण होता है और उस विवाद, जन्मे नए विवाद को हम खत्म किया जा सकता है, इसको समाप्त किया जा सकता है, तो उन बाईस कमरों के निरीक्षण में क्या दिक्कत है? भाई एएसआई उसका निरीक्षण की अनुमति मिलनी चाहिए कोर्ट से, एएसआई उसका, उसका निरीक्षण करे और निरीक्षण के बाद ये ताजमहल है या तेजो महल है या तेज शिव मंदिर है, ये स्पष्टीकरण हो जाए। और जो जनता के बीच नया विवाद दिखता नजर आ रहा है, ये विवाद को वहीं उसका पटाक्षेप हो जाए। तो यहाँ पर इस पहल को सकारात्मक भी माना जाना चाहिए और दोनों वर्ग दोनों वर्गों के लोगों को इसका स्वागत करना चाहिए कि अगर ये याचिका के माध्यम से विवाद उठ पाया है या ये बात कही गई याचिका के माध्यम से, तो उस याचिका के माध्यम से इस बात को सकारात्मक रूप से देखिए। और अगर ताजमहल के बाईस कब्रों को खोलने की, उनका निरीक्षण करने की अगर यहाँ पर याचिका दाखिल कर अनुमति मांगी गई है तो अनुमति देनी चाहिए। और निश्चित रूप से यहाँ पर निरीक्षण भी होना चाहिए कि बाईस कब्रों के पीछे ऐसे क्या है जिसको लेकर अब तक ताजमहल के अंदर वो बाईस कमरे बंद किए गए हैं। ज्ञानवापी मस्जिद, अगर ज्ञानवापी मस्जिद के बगल में जो श्रृंगार गौरी मंदिर है वहां पर वीडियोग्राफी और सर्वे की काम होना है, एक दिन हुआ है, उसके बाद उस पर रोक लग गई है और अब मामला कोर्ट में विचाराधीन है, चर्चा चल रही है, तो उसको भी हमको सर्वे कराना चाहिए। भाई अगर सर्वे कराने से, वीडियोग्राफी कराने से किसी मामले का, किसी विवाद का पटाक्षेप होता है तो इसमें कतई ही गलत नहीं होना चाहिए और इससे दोनों वर्गों को संतुष्टि ही मिलेगी। इससे हिंदू पक्ष भी संतुष्ट होगा और हमारा विशेष समुदाय के लोग, दूसरा पक्ष यानी मुस्लिम पक्ष भी संतुष्ट होगा। भाई इसमें गलत क्या है? अगर अनुमति मांगी जा रही है तो आप दीजिए, वो विवाद वही खत्म हो जाएगा। अगर ताजमहल के बाईस कमरों की निरीक्षण की अनुमति मांगी जा रही है और उन कमरों को खोलने की इजाजत मांगी जा रही है कि एएसआई उन कमरों को खोले, यहाँ कोई व्यक्ति विशेष कमरा नहीं खोल रहा है। याचिका में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि एएसआई यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण इस कमरों को खोले, बाईस कमरों को, और निरीक्षण करे, तो इसमें गलत बात नहीं होनी चाहिए। और साथ ही साथ अभी हाल में जो कुतुब मीनार वाला विवाद खोला गया है, नया जो विवाद है अभी हाल में ही आया है, कहा जा रहा है कुतुब मीनार नहीं वो विष्णु स्तंभ है, तो कुतुब मीनार नहीं है, उसमें भी हिंदू धर्म के अभिलेख मिलते हैं, शिलालेख मिलते हैं, मूर्तियां मिलती हैं, तो भैया उसको भी आप दिखवा सकते हैं। भाई कम से कम मेरा मानना यह है कि अपने कार्यक्रम के माध्यम से मैं यही निवेदन करना चाहूंगा कि जो भी मामले उपज रहे हैं राष्ट्रीय इमारतों को लेके, पुरानी धार्मिक इमारतों को लेके, उन मामलों का पटाक्षेप होना चाहिए। अगर याचिका की जा रही है तो दोनों पक्षों के एक संयुक्त कमेटी बनाई जाए और दोनों पक्षों के सामने ही वो निरीक्षण किया जाए, उसके बाद स्पष्ट हो जाए। एक स्वतंत्र कमेटी बना के उसका निरीक्षण कराएं और जो बात भी सामने आए वो उसको खुलासा करें। अगर वो मुस्लिम धर्म की इमारत है तो उसको वैसा घोषित किया जाए, अगर हिंदू धर्म की इमारत है तो उसको वैसा घोषित किया जाए। यहाँ पर विवाद की स्थिति को बढ़ाना कोई सार्थकता नहीं नजर आती है। और मेरा अपने कार्यक्रम के माध्यम से यही बात कहना चाहता हूं कि अगर ताजमहल है या तेजो महालय है, ज्ञानवापी वाली मस्जिद का विवाद है, सिंगर गौरी मंदिर का विवाद है या मथुरा का विवाद है, जो भी विवाद है या अभी हाल में जो विवाद नया उपजा है कुतुब मीनार या विष्णु स्तंभ क्या है, तो इन विवादों को हम स्पष्ट रूप से अब समाप्त करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब तक हम समाप्त नहीं करेंगे तब तक ऐसे विवाद लगातार उपजते रहेंगे, याचिकाएं जाती रहेंगी, बयान आते रहेंगे और जनता के बीच जो मुद्दों की राजनीति है वो भटक जाएगी। और मुद्दों की राजनीति जब तक भटकेगी तब तक आम जनता के मुद्दों का समाधान नहीं हो सकेगा। अभी हमारे जो मुद्दे हैं वो बेरोजगारी के हैं, अभी हमारे जो मुद्दे हैं वो महंगाई के हैं, अभी हमारे जो मुद्दे हैं वो शिक्षा के हैं, अभी हमारे जो मुद्दे हैं वो विकास के हैं, अभी हमारे जो मुद्दे हैं वो अर्थव्यवस्था के हैं। इन मुद्दों को हमको काम करना है, इन मुद्दों पर हमको आगे बढ़ना है। अगर हम यही तेजो महालय, श्रृंगार गौरी मंदिर, ज्ञानवापी मस्जिद और ऐसे मथुरा जैसे जो बड़े विवाद अभी कहा जा रहा है, इन ऐसे मामलों में उलझे रहेंगे तो हम आगे कैसे विकास की पटकथा रख पाएंगे। तो यहाँ पर मेरा मानना है जो भी विवाद है यहाँ पर अन्य धर्म को लोगों को भी इस बात का अनुसरण करना चाहिए और कोर्ट जो आदेश देता है उसका, उस आदेश का अनुसरण करते हुए यहाँ पर जो भी है उसका निरीक्षण कराएं। इसमें विवाद की स्थिति होनी ही नहीं चाहिए। आपका स्थान है तो आपको लिए होना चाहिए और हमारा स्थान है तो हमारे लिए होना चाहिए, क्योंकि भारत धर्मनिरपेक्ष देश है और यहाँ पर सभी धर्मों को समानता प्राप्त है, सभी धर्म के अनुयायी रहते हैं और अपने धर्म के हिसाब से पूजा पाठ करते हैं। तो यहाँ पर जिसका भी जो इमारत, जो धार्मिक इमारत अगर है वो जिसकी समुदाय की नज़र आती है उसको उस, उस पर कब्जा मिलना चाहिए और उसकी पूजा अर्चना उसी हिसाब से होनी चाहिए। तो यहाँ पर मेरा मानना ये है और अपने कार्यक्रम के माध्यम से मैं यही निवेदन करना चाहूँगा कि जो भी विवाद है उस विवाद का बाकायदा एक कोर्ट का आदेश के मुताबिक उसका निरीक्षण होना चाहिए। दोनों पक्षों को लोग जाएं, एक कमेटी बने, स्वतंत्र कमेटी बने, कोर्ट के माध्यम से वहाँ पर निरीक्षण हो और निरीक्षण में जो भी चीज़ आए वो सार्वजनिक हो और जल्द से जल्द इन विवादों का पटाक्षेप हो, क्योंकि इन विवादों का पटाक्षेप होना बहुत ज़रूरी है। अगर जल्दी विवाद पटाक्षेप होंगे तभी हम आगे विकास की जो गाथा है वो लिख पाएंगे, क्योंकि हमारे लिए अभी बेरोजगारी, महंगाई, विकास, अर्थव्यवस्था जैसे बड़े मुद्दे अभी हमारे सामने हैं जिन पर हमको आगे बढ़ना है और भारत को विश्वगुरु बनाने की तरफ ले जाना है। सरकार अपना काम कर रही है, प्रदेश सरकार अपना काम कर रही है और उनका प्रयास ये है कि भारत एक अग्रणी देश बने और भारत विश्वगुरु बने। पर भारत के विश्वगुरु बनने के बीच अगर इस तरह के मामले आ रहे हैं तो दोनों धर्मों के लोगों को बैठकर इन मामलों का पटाक्षेप करना चाहिए, इस पर आम सहमति बनाकर निरीक्षण कराना चाहिए और बाद में जो भी खुलासा होता है उसको सार्वजनिक कर इन मामले का पटाक्षेप होना चाहिए, चाहे मामला कहीं का भी हो। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।